हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Welcome to study official. मैं हूं राज और हम पढ़ रहे थे Budget Line के बारे में। टॉपिक्स की बात की जाए तो वहाँ पे हमने introduction, explanation and effects of change in price on budget line, ये तीन टॉपिक्स हमने ख़त्म किए थे। फिर भी एक छोटा सा टॉपिक बाकी था जो था effects of change in income on budget line, कि अगर इनकम में चेंज आता है तो Budget Line में क्या चेंज आता है वही देखना है, ठीक है। यानी कि इनकम का इफेक्ट Budget Line पे क्या होता है, ये टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं। और साथ ही साथ हम कंक्लूजन भी ख़त्म कर देंगे ताकि आपका जो Budget Line का पूरा का पूरा टॉपिक है, पूरा का पूरा जो क्वेश्चन है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। तो फटाफट से क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो टॉपिक की शुरुआत में ही मैं आपको जो एग्जाम्पल था थोड़ा रिकॉल करवा देता हूँ कि हमने एक्स की प्राइस ली थी क्या, दस रुपये। यही वही एग्जाम्पल है जो हम पिछले दो लेक्चर से करते आए हैं। वाई की प्राइस ली थी हमने पाँच रुपये और इनकम ली थी क्या, पचास रुपये, ठीक है। ये तीन चीज़ें से हमने पूरा का पूरा Budget Line कंप्लीट किया है। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ नोटिस की तो आपको मालूम पड़ा होगा कि जब हम गुड एक्स की बात करते हैं, यानी कि एक्स की प्राइस में चेंज आता है तो क्या होता है, तो हम क्या करते हैं, ये इनकम एंड जो गुड वाई की प्राइस है वहाँ पे हम कांस्टेंट ले लेते हैं, यानी कि इन दोनों में कोई चेंज नहीं आता। जब हम गुड वाई की बात करते हैं तो हम क्या कर देते हैं, गुड एक्स एंड इनकम को कांस्टेंट ले लेते हैं, ठीक है। यानी कि गुड एक्स की प्राइस में कोई चेंज नहीं है और इनकम में कोई चेंज नहीं आता। और अभी इस टॉपिक में हम बात कर रहे हैं इनकम के बारे में, तो जाहिर सी बात है हम क्या करेंगे, गुड एक्स की प्राइस एंड वाई की प्राइस जो है वो कांस्टेंट ले लेंगे। यानी कि पहले भी दस रुपये ही थी गुड एक्स की प्राइस और वाई की प्राइस थी पाँच रुपये, और आज भी वो दस रुपये और पाँच रुपये ही है, ठीक है। चेंज क्या हुआ, सिर्फ हमारी इनकम, ठीक है, पचास रुपये में चेंज आया, या तो फिर वो बड़ी होगी या तो फिर घटी होगी, ठीक है। ये दोनों केसेस हमको देखने। तो आ जाते हैं हमारे फेवरेट ग्राफ पे जो हम पिछले दो लेक्चर से करते आए हैं, ठीक है। तो ये वाला है हमारा इनिशियल Budget Line जो हमको कैसे मिली थी जब हमारी इनकम थी पचास रुपये, ठीक है। हमने क्या किया था, दस रुपये एक्स की प्राइस थी, ठीक है। कितने परचेस कर पा रहे थे हम, पाँच यूनिट, तो हम यहाँ पे आ गए थे। और पाँच रुपये प्राइस थी किसकी, वाई की, पचास रुपये इनकम थी, और इसी के कारण दस यूनिट हम वाई के परचेस कर पा रहे थे, और इन दोनों को ज्वाइंट करते ही हमको ये Budget Line मिली थी। और ये जो Budget Line है वो तब की है जहाँ इनकम में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं था, ठीक है। इनकम में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं था, यानी कि पचास रुपये था, उसमें कोई भी प्रकार का चेंज नहीं था। लेकिन आज का केस थोड़ा अलग है। आज क्या हुआ है, इनकम पहले केस लेते हैं हम बढ़ गई है, ठीक है। आज क्या हुआ है, इनकम बढ़ गई है, बढ़ के कितना का ले लेते हैं हम, साठ रुपये ले लेते हैं, ठीक है। इनकम पहले कितनी थी, पचास, अभी कितनी हो गई है, अभी बढ़ के साठ रुपये हो गई है, ठीक है। तो इससे क्या फ़र्क होगा, हमको एक ही चीज़ पे फोकस करना है कि हम किसी एक चीज़ पे फोकस करते हैं जब, तो वहाँ पे पूरी की पूरी इनकम जो है वो खर्च कर देते हैं। अब जब हम एक्स की बात करते हैं तो पूरा का पूरा जो हमारा इनकम है जो अभी साठ रुपये हो चुका है वो पूरा का पूरा एक्स पे डाल देंगे ताकि हमको एक पॉइंट मिल जाए। और फिर क्या करेंगे, पूरी की पूरी इनकम वाई पे डाल देंगे, वाई पे खर्च कर देंगे ताकि एक पॉइंट मिल जाए। और इन दोनों को पॉइंट को हम जब ज्वाइंट करेंगे तब हमको Budget Line मिल जाती है, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, साठ रुपये की इनकम हो चुकी है, ठीक है। अब एक्स की बात की जाए तो उसकी प्राइस में किसी भी प्रकार का चेंज नहीं है, तो दस रुपये उसकी प्राइस है। तो आप देखोगे तो आप छः यूनिट परचेस कर पा रहे हो, यानी कि कुछ यहाँ पे आप आ जाओगे, ठीक है। और वाई की बात की जाए तो वाई की प्राइस पाँच रुपये ही है, उसमें कोई चेंज नहीं है, सिर्फ चेंज आया है आपकी इनकम में, और इसी के कारण आप तेरह यूनिट परचेस कर पाओगे। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे दस यूनिट ही लिखा है, तो आप अज्यूम कर लेना यहाँ पे तेरह नंबर का एक पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक पॉइंट मिल जाता है। और आखिरी में आपको क्या करना है, ये दोनों पॉइंट्स जो आपको नए मिले हैं उन दोनों को ज्वाइंट करना है स्केल की मदद से, ठीक है। तो आपको नई Budget Line मिल जाएगी। This is our new budget line. और ये कैसे मिली, जब हमारी इनकम क्या हो गई, बढ़ गई, ठीक है। तो यहाँ से एक और बात आपको गौर करनी है कि अगर आप अपनी स्केल से इन दोनों के बीच का अंतर मापोगे, फिर यहाँ से यहाँ तक का अंतर मापोगे, यहाँ से यहाँ तक का अंतर मापोगे, यहाँ से यहाँ तक का मापोगे, तो वहाँ पे आपको सेम प्रकार का माप मिलेगा, ठीक है। सपोज़ करो यहाँ पे एक सेंटीमीटर का अंतर है, तो यहाँ पे भी एक सेंटीमीटर का अंतर होगा, यहाँ पे भी एक सेंटीमीटर का अंतर होगा, और यहाँ पे भी एक सेंटीमीटर का अंतर होगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है। और जब आप एग्जाम में ड्रॉ कर रहे हो तो ये चीज़ लास्ट में आपको कर देनी है। आपने कैसा किया एक बार मैं आपको बता देता हूँ, वन मिनट, यस, ऐसी फिगर ड्रॉ करनी है। आप, आपकी ये पहले वाली Budget Line है पी एल करके, फिर क्या हुआ, इनकम बढ़ गई, तो आप यहाँ पे आ जाओगे। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक का अंतर देख लेना है, यहाँ से यहाँ तक का अंतर देख लेना है, और यहाँ से यहाँ तक का अंतर देख लेना है, ठीक है। इससे क्या हो जाएगा, आप एकदम श्योर हो जाओगे, वहाँ पे कोई भी किसी भी प्रकार का आपका मार्क्स जो है कट नहीं होगा। सेम अंतर होना चाहिए, यहाँ पे भी सेम होना चाहिए, यहाँ पे भी सेम होना चाहिए, सा-, यहाँ पे भी सेम होना चाहिए। सपोज करो यहाँ पे डेढ़ सेंटीमीटर आ रहा है तो यहाँ पे भी डेढ़ सेंटीमीटर आना चाहिए और यहाँ पे भी डेढ़ सेंटीमीटर आना चाहिए। इसको हम बोलते हैं गुजराती में समांतर, और economics या फिर इंग्लिश में आप भी बात कीजिए तो उसको बोला जाता है पैरेलल, ठीक है। ये जो लाइन है, वन मिनट, ये जो लाइन है पी एल और नई वाली बनी है पी एल वन, तो ये जो P one L one line है वो पैरेलल है, पैरेलल है किससे, पी एल से, ठीक है, यानी कि पी एल जितने ही समांतर से पी वन एल वन बनी है, ठीक है। ये सिर्फ समझने की बात है, आपको सिर्फ एग्जाम में फिगर ड्रॉ करते समय ध्यान रखना है, बाकी सब नोट्स में लिखा हुआ है क्या करना है क्या नहीं, ठीक है। अब उल्टा केस ले लेते हैं एक बार ताकि और क्लियर हो जाए। उल्टा केस हम क्या कर लेते हैं कि हमारी जो इनकम है पचास रुपये जो थी वो हम घटा के कर देते हैं कितनी, चालीस रुपये, ठीक है। अब सपोज करो चालीस रुपये इनकम हो चुकी है, ओके, दस, दस रुपये प्राइस थी एक्स की, वहाँ पे किसी भी प्रकार का चेंज नहीं है, और वाई की प्राइस थी पाँच रुपये, वहाँ पे भी किसी भी प्रकार का चेंज नहीं है। चेंज है सिर्फ और सिर्फ हमारी इनकम है, ठीक है। जब दस रुपये प्राइस है, चालीस रुपये इनकम है, तो आप जाहिर सी बात है चार यूनिट परचेस कर पाओगे और यहाँ पे आपको एक पॉइंट मिल जाएगा, ठीक है। और पाँच रुपये प्राइस है वाई की और इसी के कारण आठ यूनिट आप खरीद पाओगे, ठीक है। तो आप आ जाओगे यहाँ पे और इन दोनों को जब आप ज्वाइंट करोगे इस तरीके से, आप जब स्केल की मदद से ड्रॉ करोगे तो आपको एक न्यू Budget Line मिल जाएगी। कौन सी वाली, जब इनकम घटती है वो वाली, ठीक है। तो आपको ये नई Budget Line मिल जाएगी। और वहाँ पे भी आप चेक करोगे तो यहाँ से यहाँ तक का अंतर जो है, यहाँ से यहाँ तक का अंतर जो है, यहाँ से यहाँ तक का अंतर जो है वो इक्वल रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है और कुछ है नहीं। और एग्जाम में कैसे ड्रॉ करनी है मैंने वो आपको पहले से ही बता दी, कुछ इस तरह का, कुछ इस प्रकार से आपको ड्रॉ करना है और कुछ है नहीं। एक्सप्लेनेशन कैसे करना है आपको नोट्स में पूरा का पूरा लिखा हुआ है। और नोट्स में भी कोई भी प्रकार का डाउट आता है कि सर मेरे को आपने जो ये लिखा है मेरे को डाउट है, समझ में नहीं आ रहा है, तो आप टेलीग्राम चैनल में मैंने कमेंट बॉक्स ओपन ही रखा है, तो वहाँ पे आप बता सकते हो, ठीक है। अब हम जाते हैं हमारे लास्ट टॉपिक पे जो है कंक्लूजन, ठीक है। तो कंक्लूजन में एक सरप्राइज जैसा है आपके लिए। कंक्लूजन में आपको क्या करना है, मैंने जो फर्स्ट लेक्चर लिया था Budget Line के बारे में वही कंक्लूजन है, सिर्फ आपको वर्ड्स चेंज करने हैं, ठीक है। तो वर्ड्स कैसे चेंज करने हैं, क्या लिखना है क्या नहीं, वो नोट्स में लिखा हुआ है, वहाँ पे आप रीड करोगे तो आपको अच्छे से पता लग जाएगा, ठीक है। वही चीज़ है, सिर्फ थोड़े बहुत शब्दों का फेर है वहाँ पे। तो वो नोट्स मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल को हो सके तो ज्वाइन कर दीजिएगा ताकि अपडेट्स आपको मिलती रहे। और ये जो Unit 1 है हमारा, वो हमारा कम्प्लीटली पूरा हो चुका है, ठीक है। कैसे प-, पूरा हुआ, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ तीन ही जो क्वेश्चन है वो आईएमपी है from the Gujarat University view point, ठीक है। Gujarat University के व्यू पॉइंट से ये तीन ही क्वेश्चन आईएमपी थे, इनको ही करके जाना है और आपके बल्ले बल्ले है, ठीक है। और Unit 2 जो है वो हम नेक्स्ट लेक्चर से शुरुआत कर देंगे और वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक ही क्वेश्चन है जो आईएमपी है, ठीक है। तो या वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा जल, तो वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ही जलसा है, ठीक है। तो वो जलसा करना है, कौन सा आईएमपी है, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट लेक्चर का। और अपडेट चाहिए, नोटिफिकेशन चाहिए, तो इसके लिए आपको चैनल को करना पड़ेगा सब्सक्राइब, ठीक है।
और बेल आइकन को दबाना पड़ेगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और कौन सा आईएमपी क्वेश्चन है वो भी आपको मिल जाए, ठीक है। और पूरा का पूरा आपका जो सिलेबस है वो कवर कर लेंगे, और ऐसा लगा कि कवर नहीं हो रहा है तो लास्ट में हम लाइव लेक्चर्स भी रखेंगे, ठीक है। लाइव लेक्चर रख के भी आपका जो पूरा कोर्स है economics का पर्टिकुलर की बात की जाए तो, तो वो कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ यहाँ तक Budget Line में या Unit 1 में कोई भी प्रकार का आपका डाउट नहीं होगा, और अगर है तो कमेंट कीजिएगा। तीन प्लेटफॉर्म में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आप इंस्टा आईडी पे भी जा सकते हैं, चैनल के अबाउट सेक्शन में आपको मिल जाएगा, अदरवाइज़ आप, अ, इंस्टा में भी सर्च करोगे Unique Study Official तो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप टेलीग्राम में मेरे साथ बातचीत करना चाहते हो तो लिंक जो है वो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में है, और यूट्यूब की बात की जाए तो वहाँ पे आप कमेंट तो कर ही सकते हो, ठीक है। तो अच्छा लगा तब भी कमेंट करना, समझ में आ गया तब भी कमेंट करना, अगर डाउट है तब भी कमेंट करके बताना। मिलते हैं नए चैप्टर के साथ, न्यू जलसा के साथ, तब तक के लिए करजो जलसा, आओ जो, बाय बाय।